सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
shala darpan पर prathamparakhmebachchokenaamnhishowhorhe करते समय बच्चों के नाम शो नहीं कर रहे या बच्चे शो नहीं कर रहे हैं, क्या करें? जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सभी राजकीय प्राथमिक विद्यालय, राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय में सभी बच्चों के जो कक्षा एक से लगा के बारह तक अध्ययनरत है, उन सभी के prathamparakhmebachchokenaamnhishowhorhe ले लिया गया है, यानी फर्स्ट असेसमेंट ले लिया गया है। उनके नंबर भी shala darpan पर चढ़ाने हैं। किस प्रकार चढ़ाने हैं यानी किस प्रकार नंबर फीड करने हैं, उसके लिए दोस्तों मैंने अलग से वीडियो बना रखा है कि how to feed first test marks on shala darpan, यानी shala darpan पर prathamparakhmebachchokenaamnhishowhorhe के नंबर इस प्रकार करें फीड प्रत्येक शिक्षक के लिए अति आवश्यक। और ये जो नंबर हम फीड कर रहे हैं वो हमें अपने पर्सनल लॉगिन स्टाफ विंडो से फीड करना है प्रत्येक शिक्षक को। लेकिन कई शिक्षक साथियों के साथ ये प्रॉब्लम आ रही है कि जब वो स्टाफ लॉगिन करते हैं और स्माइल थ्री असेसमेंट में जाते हैं, वहाँ पे उनको जो क्लास अलॉट हो रखी है उस क्लास के बच्चे हैं वो शो नहीं कर रहे हैं। तो कई उसके रीज़न हो सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि जब बच्चा एडमिशन लेता है तो उसका प्रपत्र पाँच और प्रपत्र नाइन भी भरा जाता है। तो अगर आपने प्रपत्र नाइन नहीं भरा है तो एक बार उसको भर लें। मैं आपको तीन स्टेप दिखाऊंगा, तीनों स्टेप आप फॉलो करें तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा, यानी कि आपका काम हो जाएगा। आपके बच्चे अगर शो नहीं कर रहे हैं तो वो शो कर देंगे। सबसे पहले तो आप एक काम कीजिए कि प्रपत्र सेवन आपको फीड करना है, जिसके अंतर्गत तृतीय भाषा मैपिंग यानी थर्ड लैंग्वेज उसके कौन सी ली हुई है उसको शो करना है आपको। अगर नहीं कर रखा है तो प्रपत्र सा-, सात को फीड करें। उसके बाद आता है प्रपत्र नौ, वो भी फीड करें बच्चों का। और उसके बाद आता है रीसेट का बटन, जो मैं आपको आज दिखाऊंगा। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको ले आया हूं shala darpan के होम पेज पर। यहां पे आपको अपना जो स्टाफ विंडो है मैं लॉग इन करके दिखा रहा हूं। आपको करना काम क्या है वो मैंने दो काम तो आपको बता ही दिए हैं कि अगर थर्ड लैंग्वेज बच्चे की है तो थर्ड लैंग्वेज को आपको सेलेक्ट करना है, प्रपत्र सात भरना है, प्रपत्र नाइन भरना है। इसके अलावा इस स्माइल असेसमेंट डाटा को रीसेट करना है, वो भी किस प्रकार करना है, अगर ये इन दोनों काम से आपका काम नहीं बन रहा है तो वो भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले तो आपको स्टाफ विंडो में मैं जाकर दिखा देता हूँ। स्टाफ विंडो में जाने पर आप सभी जानते हैं इस तरह का पेज आ जाता है। तो हम यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने पर इस तरह का पेज आता है, जो यहाँ स्माइल थ्री के रूप में एक बटन है, इसको आप खोल लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ आप जाते हैं स्माइल असेसमेंट में। स्माइल असेसमेंट में यहीं पे आपको नंबर चढ़ाने हैं बच्चों के। चढ़ाने पर इस तरह का पेज शो होता है। यहाँ पे आपको लिखा आ जाता है स्माइल असेसमेंट मार्क एंट्री। विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम भरने के लिए यदि विद्यार्थी एब्सेंट है तो एक और मेडिकल है तो दो प्रविष्ट करें। तो यहाँ पे सेशन, क्लास, सेक्शन, पैटर्न और एग्जाम असेसमेंट ये आपको सेलेक्ट करके शो बटन के ऊपर क्लिक कर देना होता है। तो शो बटन के ऊपर क्लिक करने पर आपको नीचे आपके सारे बच्चे हैं वो शो हो जाते हैं, लेकिन कई बच्चों के हैं वो शो नहीं होते हैं, यानी उनके कुछ बच्चे तो शो हो रहे हैं लेकिन कुछ नहीं हो रहे हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, स्माइल असेसमेंट डाटा है वो रीसेट करना है। वो रीसेट आपका स्माइल असेसमेंट डाटा है वो जो स्कूल लॉगिन है वहाँ से होगा। तो आपको स्कूल लॉगिन करना पड़ेगा। स्कूल लॉगिन में आने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज होता है। आपको जाना है स्माइल 3.0 में। स्माइल 3.0 में आप क्लिक कर दीजिए। स्माइल में जाने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह के ऑप्शन नजर आ जाते हैं। यहाँ पे आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है स्माइल असेसमेंट रीसेट डाटा। तो आप स्माइल असेसमेंट रीसेट डाटा के अंतर्गत आपको जाना है। यहाँ जाने के बाद दोस्तों आपके को क्लास, सेक्शन और सेशन ये सभी आपको सेलेक्ट करने हैं। क्लास है, सेक्शन है, जिस क्लास का डाटा रीसेट करना चाहते हैं, जिस क्लास के बच्चे आपको शो नहीं कर रहे हैं, उन क्लास का डाटा आपको रीसेट करना है। तो यहाँ पे शो बटन के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। रीसेट के ऊपर क्लिक करने पर दोस्तों आपके सामने यहाँ इस तरह के बच्चे शो होंगे, जितने बच्चे हैं वो सारे शो हो जाएंगे। आपको रीसेट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप एक बार रीसेट बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे, यही बच्चे आपको दो बार शो करेंगे, ऊपर करंट स्टेटस यानी करंट स्टूडेंट और स्टूडेंट इन रिजल्ट। तो स्टूडेंट रिजल्ट में आपको अब दोबारा ये शो करेंगे, यानी आपका जो डाटा है वो रीसेट हो चुका है। अब आप अगर जाते हैं उस स्माइल में, अर्थात स्माइल असेसमेंट मार्क एंट्री जो स्टाफ विंडो के अंतर्गत है उसमें जाएंगे और यहाँ पे ये सारे डाटा भरेंगे, तो यहाँ पे ये सारे बच्चे वापस आपको शो कर देंगे जो पहले शो नहीं कर रहे थे। ये देखिए आपके सामने शो हो रहे हैं सारे बच्चे। यहाँ आप उसके मार्क की एंट्री कर सकते हैं और सेव ऑल कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों कुछ आपको ध्यान में रखनी है बातें, जैसे क्लास टीचर मैपिंग स्टेटस आपको देखना है कि क्लास टीचर को आपको कौन सी क्लास अलॉट हो रखी है। हो सकता है कि गलतफहमी की वजह से आपको जो क्लास अलॉट नहीं हो रखी है आप उसमें डाटा चढ़ाना चाहते हैं, तो उसका बात के उस बात का भी ख्याल रखें कि class teacher mapping status check कर लीजिए कि कौन सी क्लास किस टीचर को अलॉट हो रखी है। ये आपको ऑप्शन कार्मिक के अंतर्गत मिलेगा। कार्मिक क्लास टीचर मैपिंग रिपोर्ट के अंतर्गत क्लास टीचर मैपिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, क्लास टीचर रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं। ये सब करने के बाद दोस्तों आपके जो क्लास के बच्चे आपको शो नहीं कर रहे हैं वो करना शुरू कर देंगे। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।